अब भी कितना पटोरते हैं, कितना एक अठाप बनाते हैं, जाए मेरा तो अब 20 साल का प्लाइनिंग सब ठीक ठाक है, परिवार में ठीक और गाड़ी बंगला इत्यादि, लेकिन जब जाते हैं संसार में, सब छोड़ के चले जाते, एक दिन तो संसार को छोड़ना ही होगा, अब ही आ सकती को छोड़ दो, और मन को भरी में लगा दो, क्यूंकि साथ कुछ नहीं जाएगा, एक बार, मैं वरेंडा में बैठा था किसी के घर के, और एक चीन्टी, पत्ता उठा कर जा रही थी, चीन्टी बड़े विचित्तर प्राणी है, वो अपने शरीर के वजन का बीस गुणा उठा पाती है, आप देखेंगे, एक कीड़ा उठा के चलती है चीन्टी, तो बड़ा सा पत्ता उठा के चीन्टी जा रही थी, धीरे, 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 चालीस मिनिट के बाद उसने लगभग सत्तर प्रतिशत यात्रा तै कर दी थी, तो वहाँ पर एक जमीन पर क्रैक था, दो टाइल के बीच में, अब चीन्टी की इतनी लंबी टांगे तो है नहीं कि यहाँ एक टांग और वहाँ दूसरी टांग, वो अटक गई हाँ, लेकिन चीन्टी ने अपनी बुद्धी लगाई, उसने पत्ते को जमीन पर रखा, और उसकी उपर चड़के पार चली गई, यानि पत्ते को ब्रिज बना दी, फिर दूसरी तरफ जाके पत्ते को उठाया, और आगे चली गई, हमने कहा ये तो कमाल ही हो गया, विधाता ब्रह्मा ने चीन्टी का शरीर इतना छोटा बनाया, और उसमें चीन्टी की बुद्धी, वो तो सुई की नोक के बराबर साइस की है, लेकिन उस बुद चीन्टी आगे बढ़ती गई, अब एक घंटे के बाद वो जमीन के कोने दीवार तक पहुंची, जहां से उसको नीचे जाना था, वहाँ उसको पता चला कि ये पत्ते को मैं नीचे नहीं ले जा सकती, क्रैक में, तो एक घंटा परिश्रम करने के बाद वो चीन्टी पत्त को वहाँ छोड़ के अंदर चली गई, आप कहेंगे लो बेचारी चीन्टी, लेकिन हम सब लोगों का यही हाल है, वो पत्ते के जैसे हम भी कितना बटोरते हैं, कितना एक अठा बनाते हैं, सब मेरा तो अब 20 साल का प्लैनिंग सब ठीक ठाक है, परिवार भी ठीक और गाड यही बंगला इत्यादि, लेकिन जब जाते हैं संसार में, सब छोड़ के चले जाते हैं, इसलिए जगत गुरु श्री कृपालु जी महराज ने कहा, कि जग छोड़ना ही होगा, गुविंदराधे, पहले ही छोड़ी मन हरी में लगा दे, एक दिन तो संसार को छोड़ना ही होगा, अब ही आसकती को छोड़ दो, और मन को हरी में लगा दो, क्यूंके साथ कुछ नहीं जाएगा, जब कोई मरता है, लोग ये थोड़ी कहते हैं, कि नगर सेट कितना ले गए अपने साथ, लोग कहते हैं नगर सेट कितना छोड़ के गए, और उत्तर क्या है, सब छोड़ के गए, साथ में तो एक सुई भी नहीं गई, किसी ने कहा, कवी ने कि दुनिया में खूब कमाया, क्या हीरे, क्या मोती, इतना कमाये संसार में, लेकिन क्या करें यारों, कफन में जेब नहीं होती, जो कफन, जो मृत शरीर को ढखते हैं कपड़े से, उसको कफन बोलते हैं, तो कफन में जेब नहीं होती, इसलिए अंतिम यात्रा जब निकली, तो साथ में कुछ नहीं गया, तो हम को अपने जीवन में श्रेष्ट लक्ष्य बनाना, ये श्रेष्ट लक्ष्य का मतलब आत्म सुधार अच्छा बनने का प्रयत्न करना है, कर दो हम जेब आत्म सुधार अच्छा बनने का प्रयत्न करना है, कर दो हम जेब निकलीक के तो कंस्तिक के। झाल झाल